मुझे हैरानी होती है कि इतने महान व्यक्तित्व को एक क्षेत्र के दायरों में ही सीमित क्यों किया गया। मेरा मानना है कि इससे चौधरी साहब के कद पर तो कोई असर नहीं पड़ा, लेकिन देश की अनेक पीढ़ियां उनके जीवन से सीख लेने से वंचित रह गई। बीते 4 वर्षों से न सिर्फ महान व्यक्तित्वों का सम्मान देने का काम हो रहा है, बल्कि उनके दिखाए रास्तों को विस्तार भी दिया जा रहा है। किसानों को, छोटे उद्यमियों को मदद के लिए साहूकारों के भरोसे ना रहना पड़े, इसके लिए बैंकों के दरवाजे खोल के रखे गए हैं। जनधन योजना के तहत हरियाणा के भी करीब 66.5 लाख भाई बहनों के खाते खोले गए हैं। हाल में ही India post payment bank भी शुरू हुआ है। इससे आपको अपने गांव में ही डाकिए के माध्यम से घर पर ही बैंकिंग सेवा मिलनी सुनिश्चित हुई है। 21 अहम फसलों का समर्थन मूल्य बढ़ाया है। धान के समर्थन मूल्य में 200 रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की गई है। अब इसकी कीमत 1550 रुपये की जगह 1750 रुपये प्रति क्विंटल हो गई है। इसी प्रकार मक्के के लिए एमएसपी 275 रुपये, सूरजमुखी का करीब 1300 रुपये और बाजरे का समर्थन मूल्य 525 रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाया गया है। राज्य के करीब करीब 50 लाख किसान परिवारों को सॉइल हेल्थ कार्ड मिले हैं। करीब 6.5 लाख किसान फसल बीमा से जुड़े हैं, जिनको 350 करोड़ से अधिक की क्लेम राशि भी मिल चुकी है।
जहां बीते 30-40 वर्षों तक पानी नहीं पहुंचा, वहां आज पानी पहुंचाया जा रहा है। हाल में लखवार बांध के लिए 6 राज्यों के बीच ऐतिहासिक समझौता हुआ है। इससे भी हरियाणा को बहुत लाभ होने वाला है।